Hello friends, Somya's kitchen में आपका स्वागत है। आज बना रहे हैं पूड़ी। अगर मेरे द्वारा बनाई गई रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को। कोई भी फेस्टिवल हो सभी पर पूड़ियाँ बनाई जाती हैं। पूड़ी बनाने के लिए चाहिए आटा, पानी, घी और नमक। पूड़ियों को तलने के लिए तेल या घी। पूड़ी का आटा मारने के लिए ये दो कप गेहूं का आटा लिया है। हाफ टी स्पून नमक डालेंगे, या आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। नमक को मिक्स कर देंगे। नमक को मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटे को कड़क गूंथ लेंगे। और दोनों हाथ से आटे को गूंथ लेंगे। पूड़ी का आटा थोड़ा कड़क मरता है, जिससे कि बिना सूखा आटा लगाए हम पूड़ी को बेल सकें। एकदम कड़क है, थोड़ा सा दबाने के बाद ही आटा दब रहा है। अब करीब दस मिनट के लिए आटे को गीले कपड़े से ढक करके रख देंगे। आटे को मार कर रखे हुए करीब दस मिनट हो गए हैं। अब आटे के ऊपर करीब वन टीस्पून घी लगाएंगे और आटे को मल लेंगे अच्छे से। आटा अच्छे से मला हुआ होना चाहिए। अगर आटा अच्छे से मला हुआ होगा तो आपकी पूड़ियाँ बहुत सॉफ्ट बनेंगी और फूली हुई बनेंगी। आटे को अच्छे से मल लिया है। अब लोई तोड़ लेंगे। जितनी बड़ी बड़ी आपको पूड़ियाँ बनानी हो उस हिसाब से आप लोई को तोड़ लें।
लोई तोड़ने के बाद इस तरीके से फ्लैट लोई बना लें। जब आप लोई बनाना स्टार्ट करें तभी ऑयल को या घी को गर्म करने के लिए रख दें गैस पर। सभी लोई बन करके तैयार हो गई हैं। ऑयल भी गर्म हो गया है। अब एक लोई को लेंगे, थोड़ा सा घी या ऑयल लोई के ऊपर इस तरीके से लगाएंगे और उसके बाद पूड़ी बेल लेंगे। इसी तरीके से सभी पूड़ियों को आप बेल लें। ऑयल गरम हो गया है, ऑयल में पूड़ी को डालेंगे। घी या रिफाइंड ऑयल एकदम गरम होना चाहिए, तभी पूड़ियाँ एकदम फूली हुई बनेंगी। अगर घी गरम नहीं होगा तो पूड़ियाँ फूलेंगी नहीं। पूड़ी सिक गई है, पूड़ी को प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से सभी पूड़ियों को सेक लेंगे। आप देख सकते हैं एकदम फूली फूली पूड़ियाँ बन रही हैं। गर्मा गर्म पूड़ियाँ सिक करके तैयार हैं। एकदम पतली पतली और फूली हुई पूड़ियाँ बनी हैं। पूड़ी को आलू की सब्जी के साथ सर्व करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और कमेंट करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और शेयर करें रेसिपी को। Stay happy and keep cooking. Thank you.